मद्ध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चौहान सोमवार की रात को एक हाथसे का शिकार होने से बाल बाल बच गए उत्राखंड में एक शादी कारक्रम में वे काशीपूर गए जहां वे आशिरवाद समारों के लिए जा रहे थे कि बाचीत करते करते वे सीडिया नहीं देख पाए और पैर फिसल गया लोगों के सहारे से वे बाल बाल बच गए आज इसका वीडियो वाइरल हुआ है बताया जाता है कि उत्राखंड के काशीपूर में सोंवार को भाजपा के राश्ट्री सहसंगठन महामंत्री शिव प्रकास के भतीजे घनेंद्र सिंग गहलोत का विवाह कारक्रम था जिसमें भाजपा के तमाम नेता पहुंचे थे और मद्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान और प्रदेश अध्यक्ष बीडी सर्मा भी एक साथ शादी कारक्रम में गए थे कारक्रम स्थल के कारीडोर से सियम और अने नेतागर्ण चर्ट्या करते हुए आशिरवास समाक्रो के लिए जा रहे थे और सियम के सुरक्षा कर्मी उनसे कुछ फासले पर ही थे कारीडोर में कुछ सीड़ियां भी थी जिन पर सियम की नजर नहीं पड़ी और वे बात करते करते सीधे कदम बढ़ाते गए सियम समतल समझकर कदम बढ़ा रहे थे कि सीड़ियों से उनका पैर फिसल गया पीछे की तरफ उनका वजन पड़ा और उनका सिर फर्स से टकराता इससे पहले दूसरे नेताजी ने उनकी बाँ पकड़ ली इससे उनका सिर जखमी होने से बच गया इसके बाद सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें संभाला गटना में उन्हें कहीं चोंट नहीं आई आज वाइरल हो गया यह वीडियो सीम के सीडियों पर गिरने का वीडियो वाइरल हुआ जिसमें उनके कारीडोर से निकलने से लेकर लोगों के सहारा देकर उठाने तक के फुटेश शामिल है इस गटना की मुखमंतरी सुरक्षा के अधिकारियों ने पुष्टी की है और कहा कि सीम को कोई चोंट नहीं आई है उन्होंने कहा कि वे आज भोपाल में तीर्थ दरसन ट्रेन के कारकरम में भी पूरे समय मौजूद रहे थे झा को झा को पूरे समय को ओब भोपाल में तीर्थ नहीं की या भी आए याज रहे पूरे साल खुष्टी की है